आज के वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं, मैं Nilesh Kumar. तो आज का जो सात अपडेट है जो कि 18 नवंबर 2022 का है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें जिससे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्राप्त हो 18 नवंबर का। पहला जो अपडेट आप स्क्रीन पे देख रहे हैं यह है शिक्षकों की कमी के बीच होगी पढ़ाई और जो कक्षाएं हैं फाइलों में ही रह गया अतिथि शिक्षक की नियुक्ति प्रक्रिया। तो जैसा कि मैं बता दूं कि जो नियुक्ति असिस्टेंट प्रोफेसर हैं उनकी नियुक्ति के लिए विश्वविद्यालय में आवेदन प्रक्रिया चल रहे थे और हाल में ही विश्वविद्यालय द्वारा कक्षाएं भी स्टार्ट करने का नोटिस भी जारी कर चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं नए सत्र की कक्षाएं के बारे में, जो कि अतिथि शिक्षक की नियुक्ति अभी तक नहीं नहीं हुई है और आवेदन तो मुंगेर विश्वविद्यालय ले लिए हैं और सिलेक्शन जो होता है कमेटी की अब तक नहीं हो पाया। यहाँ पे भी देख सकते हैं जो कि सत्र है उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में 213 अतिथि शिक्षक की नियुक्ति हुई थी और बाद में 2022 में जो है इनको बढ़ा दिया गया। यहाँ पे भी देख सकते हैं 245 कर दिए अतिथि शिक्षक का और जिनमें से छः सौ आवेदन भी आए थे, मगर अब तक इनकी नियुक्ति प्रक्रिया नहीं हुई है। तो यह पहला अपडेट हो गया। दूसरा अपडेट जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं यह है स्नातक पार्ट टू और थ्री के छात्राओं के बारे में दिया गया है, जो कि आप सत्र भी ऊपर देख सकते हैं स्क्रीन पे बाईस, उन्नीस से बाईस और बीस से तेईस का है और उनकी कक्षाओं के बारे में दिया गया है जो कि स्टार्ट हो गई है, कक्षाएं स्टार्ट हो चुकी है, उन्हीं के बारे में यह दिया गया है। और तीसरा जो है अपडेट आप इसमें देख रहे हैं यह है टीएनबी और मुंगेर विश्वविद्यालय दोनों के अनुदान का हिसाब के बारे में दिया गया है, जो कि एफिलिएटेड कॉलेज सत्रह जो कॉलेज का लिस्ट भी दे दिया गया, उनको प्रमाण पत्र नहीं मिलने के कारण उन्हीं के बारे में यह दिया गया अनुदान के बारे में। और उसके बाद जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं यह है नवंबर से पहले सप्ताह में स्नातकोत्तर और पीजी मतलब ग्रेजुएशन और पीजी की कक्षाएं के बारे में ही दिए गए हैं, जो कि यहाँ पे आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं यूजी और पीजी की कक्षाएं अतिथि शिक्षक की। तो गेस्ट फैकल्टी जो आवेदन आए थे उनका अभी तक कुछ नियुक्ति नहीं हुई है, मगर गेस्ट फैकल्टी जो लगभग 700 आवेदन आए हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं अपना, और कक्षाएं तो स्टार्ट करने का निर्देश भी दे दिया गया है, मगर गेस्ट फैकल्टी का नियुक्ति अभी तक नहीं हुई है, उन्हीं के बारे में यह दिया गया है। और उसके बाद है या पार्ट टू के जो प्रमोटेड छात्र हैं और उत्तीर्ण हुए हैं उनके बारे में यह दिया गया है, जो कि सत्र आप देख सकते हैं 20 से 22 है, जो कि 20,000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो हैं अभी तक स्कूटनी में आवेदन किए थे और प्रमोटेड हो गए हैं, उन्हीं के बारे में यह दिया गया है। और पार्ट वन में सत्रह हज़ार प्रमोटेड हुए हैं, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं डाटा में, तो उन्हीं के बारे में यह दिया गया है। और बाद जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, यह इंटर कॉलेज टूर्नामेंट के बारे में दिया गया है। जेएमएस कॉलेज का चयन हुआ है, जो कि इंटर कॉलेज टूर्नामेंट जो आयोजन किया गया था उन्हीं के बारे में यह दिया गया। और कोसी कॉलेज खगड़िया के बीच टूर्नामेंट का आयोजन हुआ था और उन जिनमें से जेएमएस कॉलेज का चयन हुआ है। और उसके बाद जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, विद्यार्थी जो है असमंजस में है, क्योंकि स्कूटनी के रिजल्ट के बाद कला और विज्ञान का रिजल्ट तो नहीं निकला है, मगर पार्ट थर्ड का जो कक्षाएं हैं उन उनमें कक्षाएं नहीं कर पाने पे विद्यार्थी असमंजस में है और नहीं कर पा रहे हैं क्लास। तो जो सत्र आप यहाँ पे सत्र भी देख सकते हैं, उन्नीस से बाईस है और बीस से तेईस है, जिनका नोटिस तो निकाल दिया मुंगेर विश्वविद्यालय, कक्षाएं स्टार्ट हो गई है, मगर अभी तक ना ही इनका एडमिशन हुआ है और नोटिस मगर निकाल चुकी है मुंगेर विश्वविद्यालय। तो आज के वीडियो में मैंने आज आपको यही बताया, सात अपडेट बताया। पहला अपडेट मैंने बताया कि अभी तक नियुक्ति प्रक्रिया ही चल रही है, फाइल में ही चल रही है, जो कि गेस्ट फैकल्टी के बारे में दिया गया है। दूसरा मैंने बताया कक्षाएं स्टार्ट के बारे में, जो कि सत्रह उन्नीस से बाईस और बीस से तेईस है। उसके बाद टीएनबी और मुंगेर विश्वविद्यालय के अनुदान के बारे में मैंने बताया अभी। और उसके बाद जो दिया गया है यूजी और पीजी के अतिथि शिक्षक के बहाली की प्रक्रिया के बारे में ही दिया गया है, जो कि गेस्ट फैकल्टी के 700 आवेदन आए थे और अभी तक न ही इनकी नियुक्ति हो पाई है। और इसके बाद है पार्ट टू में बीस हज़ार से ज़्यादा उत्तीर्ण हुए हैं और पार्ट वन में सत्रह हज़ार विद्यार्थियों अभी तक उत्तीर्ण और प्रमोटेड हुए हैं, उन्हीं के बारे में यह डाटा दिया गया है। और उसके बाद इंटर कॉलेज टूर्नामेंट का आयोजन जो किया गया था उनमें से जेएमएस कॉलेज का चयन किया गया है। और लास्ट मैंने बताया स्कूटनी के रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, जो कि कला और विज्ञान का नहीं निकला अभी तक रिजल्ट, और पार्ट थर्ड की कक्षाएं भी नहीं कर पा रहे हैं कोई विद्यार्थी। तो आज के वीडियो में मैंने यही बताया, और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।